चलिए जी दो चार दस बार रिफ्रेस मैं कर लेता हूँ ठीक है इससे कुछ फैदा तो है नहीं मेरे को अभी लेकिन चलिए Microsoft ने दे दिया है तो उसका सम्मान करना चाहिए 5 दबा के ठीक है चलिए जी एक सल में खोल लेता हूँ ऐसे ठीक है आप लोगों मैं बोला था attendance register बनाने को आप लोगों ने बनाया मेहनत किया मुझे उमीद है कि आप लोगों ने कुछ किया होगा मेहनत कुछ लोगों नहीं किया होगा ठीक है लोगों ने मेहनत किया नहीं किसने नहीं किया इतने लोगो कितने लोगों नहीं बनाया वो बताओ ऐसा ये बात है चलिए मैं एक ठोग गीता का असलोग सुनाता हूँ आप लोग को ठीक है कर्मन नेवा धिकारस्ते मा फले सुकदाचना मा कर्म फल है तूर भूर मा ते संगस्त कर्मन कर्म करो फल का चिंता मत करो क्योंकि फल का चिंता करोगे तो कर्म पर से ध्यान आपका हट जाएगा ठीक है इसलिए कर्म आप लोग करिए फल अपने आप आपको मिलेगा ठीक है ये मैं नहीं कहता ये तो द्वापर में क्रिस्न बोलके गए थे ठीक है तो इसलिए आप लोग कर्म करिए अटेंडेंस रिजिस्टर बनाईए बनेगा चाहे नहीं बनेगा वो तो छोड़ दीजी आगे ठीक है ठीक काम करिए काम करने के बाद फल भाग जिए उपर छोड़ दो तो भाग जिए अपना काम करता ही रहेगा ठीक है चलिए खैर छोड़िए ज़्यादा उपदेश सिहत के लिए हनिका रखोता है ठीक है आप लोग नहीं बनाए मैं सुचा मैं ही बना लू तो थोड़ा सा मैं मेहनत किया था कल ठीक है दिखा रहा हूँ बनाया था कैसा बना था मैं बहुत जाड़े दिजाइन उजाइन तो नहीं जानता हूँ जी करने यह देखे मैं बनाया था इतना छोटा दिखे का मेरे को यकिन नहीं हो रहा है मजा नहीं आया देखके मैं रजूलेशन हाई करूँ क्या प्रोजेक्टर का लेकिन हाई भी कर दूँगा ना तो मजा नहीं आगा आप लोगो दिखाई नहीं देगा पूरा प्रोजेक्टर लेश्ट ठीक है बहुत छोटा लग रहा है इसमें तो ठीक है तो शुरू करें क्या बनाना ऐसा है शुरू करते हैं बनाना ठीक है बाकि लेकिन छोटा छोटा दिखेगा मेरे को मजा नहीं आगा इसको अगर मैं रेजुलेशन अगर हाई करूं थोड़ा सा तो कैसा रहेगा हाई करूं किया थोड़ा सा लेकिन आप लोग को ना जितना clear प्रोडेक्टर में दिख रहा है उतना clear नहीं दिखेगा नहीं करूं फेर ठीक है नहीं करता हूं फे काम चलाएंगे इतना ही से ठीक है चलिए जी मैं आता हूं यहाँ पे और new बटन पे क्लिक करता हूं ठीक है create पे क्लिक कर देता हूं जी तो बनाना तयार करते हैं ठीक है सबसे पहले क्या करना चाहिए जी मुझे समझ में नहीं आत रहा है कि क्या करना चाहिए यहाँ से मैं लिखना स्टार्ट करता हूं second column से या फिर फर्ट से भी लिखने तो कोई दिक्कत नहीं है ठीक है हमारा date start कहां से होना चाहिए ठीक मैं अभी दिसंबर महीना चल रहा है ना मैं दिसंबर का ही बनाता हूं ठीक है यहाँ पे लिख दिया महीना दिसंबर ठीक यहाँ पे मैं जो महीना बदलू उसी महीना का जो है calculate होके उसी तरीके से आ जाये पूरा ठीक है जैसे मैं इसको दिखाऊंगर आपको तो देख लो आप मैं कल छुट्टी का दिन था फिर भी मैं सोझा कि चलो महनत कर लेते हैं थोड़ा सा ठीक है तो यही बनाया था जो है ठीक है इसको मैं पहले दिखा लेता हूँ कि यह काम कैसे कर रहा है ठीक है यह देख लिजी यहाँ पे दिसंबर है ठीक है तो यहाँ से मैं कुछ भी सेलेक्ट करूँगा तो उसके आधार पे भी बदलेगा पर मुझे यह फीचर ठीक नहीं लगा इसलिए मैं यहाँ सोचा कि सीट का नाम बदल दें ठीक है यहाँ पे कर दूँ जैन तो जनवरी के आधार पे यह पूरा कलेंडर वगर फिट हो गया है ठीक है यहाँ पे दिसंबर मैं कर दूँगा तो दिसंबर के अकॉर्डिंग जो है फिट हो जाएगा यह देखिए आज 27 तारीक है जी यह क्या 27 ही बोलब है न आज संडे है क्या जी यह दिसंबर 2020 के अकॉर्डिंग दिखा रहा है मैं यहाँ पे आके 21 करूंगा अब देखिए कितना दिखा रहा है 27 आज मंडे है जी ठीक है बड़ा मेहनत करके बनाया हूँ तो यह गलती नहीं बनाया बताएगा ठीक है तो कुछ इसी तरह का हम रुपक बनाते हैं चलिए ठीक है तो चलिए निउ पे निउ करता हूँ मैं यहाँ से ठीक है क्रियेट ब्लैंक ब्लैंक में ले लाया तो सबसे पहले यहाँ पे महीना सो कराना है मेरे को ठीक है तो जैसे मैं वहाँ पे ड्रॉप डाउन मेनू बनाया था ना ड्रॉप डाउन को जैसे ही चेंज करें ठीक है दूसरा महीना सेलेक्ट करें तो ड्रॉप डाउन मेनू जो मैं बनाया था मुझे वो पसंद नहीं है ठीक है लेकिन मैं दोनों बता दे रहा हूं आपको ठीक है मैं क्या चाहता हूं कि seat का यहाँ पे जो नाम हो ठीक है ओ महीने का नाम हो ठीक है और फिर drop-down यहाँ पे ना रहे drop-down वाला मुझे पसंद नहीं आया तो मैं नहीं मनाना चाहता हूं उसको दी ठीक है सबसे पहला काम कि मैं seat का नाम को rename करके कर दूँगा जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रेल, यो भी हो जन, मने जनवरी, ठीक अब इस seat का नाम को मैं यहाँ पे लाना चाह रहा हूजी ठीक है तो इस seat का नाम यहाँ पे मैं कैसे लाओंगा बड़ा मेहनत करके सोचा था मैं तो कल आया था मेरे को भी नहीं मालूम है कि कैसे seat का नाम यहाँ पे आएगा लेकिन एक चीज मालूम था मेरे को ठीक है सेल फंक्सन में मैं जाओंगा और फाइल नेम है ठीक है इस पे मैं टैप करके एंटर करूँगा तो फाइल नेम पूरा आ जाएगा यह क्या मजाक कर लिया मजा नहीं आया मेरे को ठीक है तो यह फाइल नेम तो नहीं आया जी बड़ा खराब मजाक कर लिया यह ठीक है तो ये कब आयेगा जब मैं इसको save कर दूँगा अभी save नहीं किया हूँ ठीक है attendance सई है spelling गलत भी होका तो मेरा बिगडने वाला किया है ठीक फिर से दिया equal to का sign self function का इस्तेमाल करूँगा मैं ठीक है फिर enter मारूँगा तो ये देखिया आ गया पूरा attendance ठीक है मेरे कोई ये नाम चाहिए था इतना data मेरे पास है ठीक है तो सबसे पहले तो मैं सोचा कि कोई function होगा एकठो कोई function होगा जो कि seat का name मुझे दे देगा तो मैं formula पे गया था और कुछ इधर से खोजा यहां से तो मुझे ऐसा कुछ मिला नहीं ठीक है जी तो मैं laptop उगारा बंद करके बस पैदर चलना शुरू कर दिया कि सोचू कि कुछ idea मिले लेकिन मिला नहीं कुछ idea ठीक है तो फिर सोचा कि चलो कुछ जुगार लगाते हैं ठीक है तो जुगार लगाया कि सीट का मेरे को नाम चाहिए तो सीट क्या है एक information type का data information ही है ना यह seat या फिर name तो मैं सोचा कि information type का data है तो information निकालना है किसी चीज़ का तो self function से कुछ information मिलता है ठीक है तो self function से information मैं यहां से यहां तक निकाल लिया ठीक है अब समस्या यह है ना कि इसका जो seat का नाम है वो seat का नाम सबसे किनारे में आ रहा है ठीक है यह function में अगर इधर लगाऊ seat 2 में ठीक है self function दूँगा और यहां पर आऊंगा ठीक है तो देखिए seat 2 आ गया यहां पर तो यह formula जहें पूरा return कर देता है फाइल का name, locations वगर पूरा ठीक है तो अब हमें क्या करना है कि इस फाइल में से इस data में से यह seat 2 जो यहां पर लिखा है seat 2 का है लिखा है यह देखिए अब जन्वरी आ गया ठीक है यह जो seat का नाम है वो मैं निकालूँ कैसे निकालूँगा मैं step by step काम कर रहा हूँ ठीक है आप लोग ध्यान से देखिएगा ठीक है तो cell function लगाया तो इतना बड़ा मुझे file का name मिल गया ठीक अब मैं क्या करूँगा कि यहां पर देखिए आप square bracket मतलब बड़ा वाला कोष्टक के साथ बड़ा वाला कोष्टक जहां पर बंध है मतलब यहां पर ठीक यहां के बगल में पूरा seat है न तो मैं क्या करता हूँ कि position चेक करता हूँ कि यह बड़ा वाला जो bracket है वो कहां पर है कि इतने number of position पर तो find function से मिल जाता है हमें position बोल रहा है find text बताओ मैंने बता दिया जी यह मुझे find करना है फिर कॉमा दिया ठीक बोल रहा है within text मतलब किस text में से मैं find करूँ मैं बोल दिया जी यह वाला text है फिर कॉमा दिया बोल रहा है start number मैं बोल दिया अज सुरू से इस्टार्ट कर लो न एंटर दबाया यहां पे आ गया 41 ठीक तो इसका मुझे पोजीशन का पता चल गया ठीक अब पोजीशन का पता चलने के बाद अब मैं क्या करूं जी इस पोजीशन के मतलब 41 नमबर पोजीशन के बाद में जो भी चीजे लिखा है वो सब मुझे दे दो समझे में आ रहे आपको 41 नमबर जो है इसका पोजीशन बता है इस ब्रेकेट का अब मैं यह चाहता हूँ कि ऐसा टेकनीक इस्तेमाल करूँ कि यह जो ब्रेकेट है ब्रेकेट के राइट साइड में जितना भी नाम है वो सब तो सीट का नेम है वो सारा नेम मुझे वापस मिल जाए क्या इस्तेमाल करूँगा जी मैं मीडियम फंक्शन का इस्तेमाल कर लेता हूँ जी ठीक है क्योंकि कोई भी टेक्ट का डेटा जो है निकालना है भी इसका तो मीडियम फंक्शन का इस्तेमाल मैं कर लिया करूँगा ठीक है एक वर्टू का साइन दोंगा यहाँ पे लिखूँगा एम आई मीड ठीक यह बोल रहा है टेक्स्ट बताओ मैंने बता दिया यह वाला मेरा टेक्ट है कॉमा बोल रहा है इस्टार्ट नंबर बताओ जी कहां से मैं टेक्स्ट उठाना इस्टार्ट करूँ मैं बोला यहां से यूश्टार्ट कर लो उठाना फिर बोल रहा है कि नंबर आफ करेक्टर मतलब कितना character उठाना है जैसे ये option मेरे से पूछा फिर से मैं सोच में पढ़ गया कि अब क्या करो इसके आगे क्या करूँ अब थोड़े देर एक दो मिनिट सोचा फिर सोचा कि क्यों ना हमको पता चल जाए कि seat का जो number है कोई कुछ बोल रहा है जो seat का number है यहाँ पर seat में जो लिखा है यह कितना character तक लिख सकता है यह जो seat है seat को मैंने rename किया फिर मैंने यह पता लगाने का कोशिश किया कि कितना character तक seat में लिखा सकता है तो मैंने लिखना ऐसे शुरू किया 31 तक खाली type हुगा मेरे को पता चल गया कि में सक्सल 2010 में 31 character जो है type हो जाता है फिर क्या था मेरे को पता चल गया कि 31 character से ज़्यादा type ही नहीं होगा तो मैं क्या करो कि 31 character में निकाल लो किस में से इस में से medium function के जरीए हो सकता है कि Microsoft Office 2010 के बाद का जो version है उसमें ज्यादा character में नाम यहाँ पे seat का आए तो आप ज्यादा character दे देना उसके according ठीक मैं यहाँ पे आया medium function का इस्तेमाल किया ठीक है बोल रहा है text बताओ मैंने बता दिया कौमा दिया फिर बोल रहा है start number तो यह दे दिया मैं फिर बोल रहा है कितना character चाहिए मैं बोल दिया जी 31 दे दो ठीक bracket बंद किया यह कर लिया अब यह जब किया तो समस्या क्या आया 41 था इसका position bracket का ठीक लेकिन medium function क्या किया medium function को जब मैं 41 दिया तो 41 विया character से ही read करना यह start किया ठीक लेकिन मेरे को क्या चाहिए था जी मेरे को यह चाहिए था कि जो 41 नंबर है वो 41 से नहीं 42 से करे ठीक है अगर 42 से करेगा तो क्या होगा यह bracket हट जाएगा तो जनवरी से read करना शुरू करेगा तो मैंने fine function में फिर से आया और यहाँ पे plus कर दिया one one किया तो 42 हो गया position इसका और जब 42 से read करेगा तो j से read करना शुरू करेगा ठीक यह देखिए आगर यहाँ पे तो seat का नाम पर तुमें निकाल लिया ना बड़े आसान था जी निकालना बड़ा आसान था ना ठीक है अब इन सारे function को जो है combine करके लिखना है हमें ठीक तो कैसे combine करों जी यहाँ पे यह देख लो इतने formula मैंने लगाया है इस पे जब आप click करोगे तो क्या होगा formula को so करेगा ठीक आप कोई formula लिखते हो और formula काम ना करे ठीक है तो इस वाले पे click करना ठीक है यह formula को so करेगा shortcut button यहाँ पे दिया हुआ है नीचे ठीक है यह सारा जो है formula है ठीक है इन सब को combine कैसे करो जी जब मैंने इतना लिखा तो मेरे भी दिमाग खराब हो गए थे ठीक है तो यहाँ पे जब को combine करके लिखना यह start करता हूँ मैं ठीक है आपको सिधा formula देखना है अगर ठीक है तो यहाँ पे मैंने लिखा था आप देख सकते हैं इस पे जब क्लिक करेंगे इतना लंबा चवड़ा मैंने लिखा था ठीक अब यह सीधा देखेंगे आप तो समझ में नहीं आएगा कि यह लिखा क्या है ठीक है इसलिए मैं इसको नहीं दिखाता हूँ नहीं खुद देखता हूँ ठीक मैं आजाता हूँ यहाँ पे सबसे पहले इस function का मैं इस्तेमाल करता हूँ यहाँ पे सारा formula combine कैसे होगा इतना लिखने के बाद मुझे भी नहीं समझ में आ रहा था कि combine कैसे करूँ लेकिन मैं देरे-देरे combine करना शुरू किया कैसे किया equal to assign दिया सबसे पहले cell function का इस्तेमाल किया और यहाँ पे file name लिखा enter करके enter मार दिया ठीक इसके बाद मैं ए formula इस्तेमाल किया था तो यहाँ पे भी मैं उसी formula का इस्तेमाल किया ए find किया ठीक है अब ए बोल रहा है find text find text मैं रहे को कहां से मिलेगा within wait नहीं मैं कुछ गरबड कर रहा हूँ यहाँ पे सबसे पहले क्या मांग रहा है find text मांग रहा है ठीक है हमें find क्या करना है ठीक तो find function का इस्तेमाल मैं करूँगा ठीक है तो यहाँ पे मुझे find क्या करना है जी उसका text मैं दे दूँगा ठीक है जी ऐसे ठीक इसको बंद गिया मैं ऐसा ही कुछ दिया रहा हूँगा उपर वाले में कि यह find करना है ठीक है within character में कौन सा character होना चाहिए जी तो यह character होना चाहिए ठीक है इस start कहां से करना चाहिए जी कौमा लगाँगा इस start कर तो जी one से ठीक एंटर मार दिया तो यह वाला आ गया ना ठीक अब इसके बाद मैं क्या किया एंटर मारने के बाद इस meet function का इस्तेमाल किया हूँ अब उसी का इस्तेमाल मैं यहां पे कर लूँगा ठीक आपको याद होना चाहिए कि मैंने यहां पे जो 42 पोजिशन पे एक जोड़ा था ठीक तो इसमें आप अभी एक जोड़ दो ठीक है तो यहां पे मैं कर दिया प्लस वन अब यहां पे भी आ गया 42 आ गया यहां पे फर्मूला आप देख सकते हो ठीक है अब मैं क्या किया यहां पे meet function का इस्तेमाल करूँगा ठीक कैसे meet लिखा यह बोड़ा है मुझे text बताओ text तो मेरा यह वाला है तो text मैं कैसे बताओंगा formula से text बताओंगा कौन सा formula cell formula step file name यह ऐसे किया बता दिया मैं यहां से formula अब कॉमा दबाया बोड़ रहा है start कहां से करूँ तो यह जो find function है मेरा यह पूरा बता रहा है कि find कहां से करना है ठीक start कहां से करना है वो यह बता रहा है ठीक उसके बाद मैं दे दिया कॉमा फिर यह बोड़ रहा है number of character कितना character find करना है मैंने बोल दिया 31 ठीक अब bracket कर दिया बंद enter मारू यह देखे जी जन्वरी आ गया तो इतना लंबा चवड़ा मैंने formula लिखा इन सब को combine किया ठीक है एक साथ लिखा इन सब को यहाँ पर तो यह formula आ गया आप चाहो तो इस formula को paint paper से पहले लिख लो ठीक तो ऐसे ही आप धीरे धीरे करके दो तीन बार मैं practice करना ठीक है तो आप से बन जायागा यह ठीक यह है formula यह formula समझ में आ गया सब को किये कैसे बनाया हूँ मैं आप लिख रहे हैं तब तक time मेरा बरबाद होगा तब तक मैं इसको रोक लेता हूँ चलिए जी अब आगे चलते हैं इन सब को मैं delete मार देता हूँ ठीक है तो मैं भी इसको कर देता हूँ डिलेट ज़रुरत पड़ेगा तो हम insert कर लेंगे ठीक है अब मैं आता हूँ यहाँ पर ठीक है और यहाँ प्याने के बाद मैं क्या करूँगा महीने का पहला दिन लिखूँगा ठीक महीने का पहला दिन तो कैसे लिखूँगा मैं एक ठंक्सन में लिखूँगा डेट वैल्यू ठीक यह बोड़ा है डेट दे दो मुझे टिक्ट में ठीक है तो मैं इसको दे दूँगा डेट ठीक है यही वाला दे दूँगा मैं इसको ठीक है जैसे मैंने यहाँ पे दिया है यह जो आप डेट देख रहे हो ना नहीं नहीं यह वाला डेट यह डेट जो है यह टेक्ट फॉर्मिट में मैंने पहले किया था ठीक है तो ठीक ऐसा ही डेट मैं वहाँ पे दूँगा ठीक यहाँ पे मैं आउँगा date value करूँगा यह date value क्या करता है कुछ अंगरेजी में लिखा है लंबा चवड़ा यह देख लो लंबा चवड़ा कुछ दिया है देख सक्के पढ़लो क्या बोलता है code return करता है तो मैं यहाँ पर करूँगा मुझे पहला date चाहिए यह मांगता है date को text में यह लिखोंगा मुझे पहला दे दो जी यह दे दो ठीक फिर concatenate कर दो इसमें किसको इसको तो पहला date मुझे कौन सा चाहिए जनवरी का पहला ठीक enter मारा तो यह आ गया जी क्या मजाक है यह पढ़के तो मजा नहीं आया तो यह date का code return किया है ठीक है यह वाला जो आप यहाँ पे देख रहो हो न यह भी code मेरे को return किया था ठीक है लेकिन मैंने code को custom format किया है कैसे किया है मैंने आपको बताया था आपको भी मालूम ही होगा format sell किया हूँ custom format में आया ठीक है और यहाँ पे custom format दे दिया है यहाँ पे कौन सा दिया हूँ वही format दे दूँ की दूसरा दे दूँ यही format दे देता हूँ ठीक यहाँ पे मैं कौन सा format दिया था यह देखो 1 जनवरी 2021 यहाँ पे है ठीक है तो यहाँ पर भी मैं एक जन्वरी 2021 EC दे देता हूँ ठीक है, कॉस्टम फॉर्मिट डीडी का क्या मतलब है? डीडी अगर मैं करूँगा तो क्या होगा? डीट आपको मैं बताया था उसके बाद M M M M करूँगा तो क्या होगा? महीना आएगा ठीक है? तो मेरे को क्या चाहिए? सिर्फ इतना चाहिए ठीक, या पूरा ले लो वहाँ पे तो पूरा लिया था, पूरा ही ले लेता हूँ फिर मेरे को क्या चाहिए? तो वाई वाई कर दूँगा यहाँ पे तो क्या आ जाएगा डेट आ जाएगा ठीक है मैं इतना ही करके एंटर मार देता हूँ मैं ऐसे डेट वहाँ पे नहीं लाया था ठीक, वहाँ पे कैसे डेट लाया था आप देख लो जी ऐसे लाया था वहाँ पे डेट, कॉन के टिनेट करके, ठीक है तो कॉन के टिनेट मैं क्यों किया था यहाँ पे वाई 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 मैं लिखा हूँगा, यह देख लो, वाई वाई लिखा हूँ तो कॉन के टिनेट किया था तो वहाँ पे डेट आया था, ठीक है चलिए जी yy भी लिखिये देता हूँ यहाँ पे भी अब कॉनकेटिनेट मैं क्यों किया था मैं थोड़े देर में आपको बताओंगा थोड़े देर में आप ही बता देता हूँ जो भी आप date वो time insert करते हो न वो date time आपके इस computer का होता है यहाँ का यह date time बदल जाएगा तो यह भी बदल जाएगा ठीक लेकिन आपका date time जो है जैसे माली जी आपने अब यह attendance लिया ठीक है दो साल बाद इस seat को open किया तो क्या होगा system का time date ले लेगा system का date लेगा तो आपका तो बिगड़ जाएगा ना लेकिन बिगड़ जागा तो मजा नहीं आएगा जी पूरा हिसाब चौपट हो जाएगा ठीक तो हिसाब चौपट नहीं होना चाहिए उसके लिए क्या करना चाहिए जी जैसे मैंने यहाँ पर उस वाले seat में concatenate किया था यहाँ पर भी concatenate कर लूँगा इस बेस दे करके 2020 तो यहाँ पर हो गया 2020 ठीक आगया 2020 अब यहाँ पर मैं जो टाइप करूँगा ठीक है इसके लिए आप चाहो ना तो एक drop down menu यहाँ पर बना सकते हो कि इस वाले cell में हम जो लिखेंगे वो data बार बार formula में बदलने का जरूरत नहीं होगा ठीक है क्या करूंगा कि इस वाले और इस वाले के बीच में एक और insert कर दूँगा कालम और उसमें 2020 लिख दूँगा ठीक है और उस cell address को यहाँ पर concatenate कर दूँगा समझ में आ रहा है आपको concatenate कर दूँगा तो हो जाएगा ठीक है लेकिन मैं करने का mood में नहीं हूँ मेरा कोई जरूरत नहीं है ठीक है या कर दूँँ कर दूँ नहीं करूँ आप लोग कर लिजेगा मन करें ठीक अब यह तो start date हो गया ठीक है तो अगर आपको start date पता चल जाए तो और महिना पता चल जाये year पता चल जाए तो उसका आखरी दिन क्या होगा तो आप तो पता लगा लोगे आज आपको पता चलिया कि 27 तारिक है तो कल बोल दोगे कि जी कल तो 28 होने वाला है फिर 29 होगा फिर 30 होगा 31, 32, 35, 36 जितना तक जाना है चला जाएगा ठीक है आप ये कलकुलेट कर लोगे न तो ठीक मैं भी उसी तरह से कलकुलेट यहां पर कर दूँगा तू अब ये जनवरी 2021 है इसका आखरी डेट क्या होगा ठीक एक फंपनसन है जी बढ़ा आसान का इंट ऊप डेट में आपको बताया था अरे इंट ऊफ मंत ये बोल रहा है ये इस ट्राटिंग बताओ ठीक तो मैंने बता दिया जी स्टार्ट ये हो रहा है ठीक है कौम आ दिया अब ये बोल रहा है मन्त मैंने 0 देके एंटर मारा है यहाँ पे भी ये मजाक कर लिया इस तरह का मैं क्या करूँगा कि इसमें जो फॉर्मिट दिया था वही फॉर्मिट इसमें भी आ जाए तो पेस्ट इस्पेसल में आपको बताया था ना राइट लिख करके कॉपी कर लो ठीक है और यहाँ पे भी आके कर लो पेस्ट इस्पेसल ठीक और फॉर्मिट कई से पेस्ट होता है मुझे यहाँ से देखके समझ में नहीं आ रहा है इसमें मैं क्लिक करूँगा और सिर्फ formats में आकर कर दूँगा पेस्ट ठिक ये दिख लीजे 31 आ गया ठिक इसको दूसरे सब्दों में आप ऐसे भी कर सकते थे कैसे यहाँ पे क्लिक करो format finder पे जाओ यहाँ पे क्लिक कर दो यहाँ के यह format ठीक है अईसे ठीक है अब यहाँ पर मैं जन्वरी के बाद कर देता हूँ फरवरी ठीक यह देखी तो उन्तीस फरवरी हो गया ना 2021 के जिगह पर मैं कर दूंगा 21 28 हो गया तो यह ऐसा ही काम करता ठीक है यहाँ पर मैं कर दूंगा दिसंबर ठीक डीए सी से देख लो जी यह वैसे ही काम करेगा ठीक यह देख लो आप ठीक है काम कर रहा ना तो यह महीने का अखरी निकाल लिया यहाँ शुरुवात निकाल लिया ठीक है अब मैं क्या करूंगा जी यहाँ पर लिख लेता हूँ आईडी यहाँ पर लिख लेता हूँ बच्चों का नाम ठीक है बच्चों का नाम में क्या क्या में लिखा था मैं कापी पेश्ट कर लूँगा मेरे पास इतना सोचने का समय नहीं है ठीक है तो यही वाला जय कापी पेश्ट में मार लूँगा यहाँ से ठीक है कापी पेश्ट कर लूँ की नहीं कर ना करूं लिखूं कर लो न सही बात है इतना मैंने तिर लिए क्या फायदा फालतूगा बोल रहा है सेलेक्ट डेस्टिनेशन और प्रेस एंटर तुछ इस पेस्ट मार दिया मैं अंटर पेस्ट हो गया यहां पे ठीक है अब मैं यहां पे आऊँगा ठीक है यहाँ पे दिखाऊंगा मैं day ठीक यहाँ पे दिखाऊंगा और यहाँ पे तारीक दिखाऊंगा ठीक जैसे यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ ठीक है यह देखे दिख रहा है न तो इसी तरह से मैं दिखा दूँगा जी एक कैसे दिख रहा है मैं इस पे क्लिक कर रहा हूँ तो आप देखी रहे हो यहाँ पे फर्मूला उपर आ रहा है यह कैसे आ रहा है जी यहाँ से आ रहा होगा D3 इसका से लेटरेस है तो यहाँ पे यह देखी लिखा है ठीक है तो ऐसे ही ला रहा हूँ मैं यहां पर, आप भी ऐसे ला सकते हो बड़ा असाम काम है, equal to का sign दे दो इस पर click करो, enter मार दो यह आ गया, मैंने इसका formatting बदल के किया है वैसे ठीक है, यहां पर मैं क्या किया जी, सिर्फ DD कर दिया, enter, तो एक आ गया ठीक है, अब इसी को पकड़ के ठीक ही चलूँगा न, तो हो जाएगा यह देख लीजे, नहीं हुआ न, मजा नहीं आया बहुत ना इंसा पिए जी चलिए, यहां पर मैंने को क्या चाहिए जी दिन का नाम चाहिए, ठीक तो इस पर click करके enter मारूँगा, तो यही आ जाएगा और यहां पर क्या करूँगा, format cell में क्या लिखो तो आएगा दिन हाँ, आप लोग काय को बताओगे बई, कसम खारक क्यों नहीं बताना है, तीन ठोड़ी लिख दूँगा तो आ जाएगा, यह तो मैं बताएगे दिया था आप लोग को इसको कर दूँगा, क्या कहां गया, rotation वाला आयसे कर दूँगा, तो यह आयसे हो जाएगा जी ठीक, यह इतना पर रहे तो अच्छा है ठीक, आयसे, ठीक है ना खर हम इसको करेंगे अब यहां पर मैं क्या करना चाह रहा हूँ इसमें एक एक अकर जोडता जाऊंगा तो अगला तारीख बनेगा बनेगा ना चलिए जी, condition लगाना शुरू करते हैं हम लोग, ठीक है अच्छा, equal to assign देना चाहिए मेरा यादा साहिद इतना कमजोर क्यों होते जा रहा है यहां पर बोल रहा है जी logical test दो, ठीक तो मैं बोल रहा हूँ, ठीक है कि अब को है छोड़ो कोई हो क्या करूंगा नमै कि अगर यह वाला जो अंक है इस से छोटा है तो क्या करो जी बढ़ाते जाओ, जैसे मैंने इधर दिया है, ठीक है वही formula मैंने यहां पर लिखा है ठीक है, अब मैं वहाँ पर क्लिक नहीं करूंगा क्लिक करूंगा तो मैं गड़बड हो जाएगा ठीक है, तो क्या करूंगा जी लेख दूंगा एक, लेस देन ठीक है, इसमें यह अगर छोटा है तो क्या करो ठीक है तो इसमें कर दो एक प्लस ठीक है ठीक है अगर एवाला मतलब एक तारिक जो है इससे छोटा है तो क्या करो एक एक जोड़ते जाओ तो एक में एक और जोड़ दूँगा तो दो हो जाएगा तो दो तारिक हा जाएगा फिर दो में आएगा तो दो में एक और जोड़ेगा तो तिन दारीख हो जाएगा ठीक है ऐसे ही जोड़ूँगा ना मैं फिर कॉमा देता हूँ लेकिन अगर छोटा हो जाए तो क्या करो ये बड़ा हो जाए तो क्या करो खाली दे दो ना इंटर ठीक अब मैं क्या करूँगा इसको पकड़ के खीशता हूँ क्या मजाख है जी बहुत ना इंसाफ ही है यार ये एकसल बहुत मजाख कर रहा है मजा नहीं आ रहा है मेरे को डिलीट कर देता हूँ इसको अब समझते हैं जी इस तरह का मजाग क्यों कर रहा है ठीक है तो यह मजाग इसलिए कर रहा है क्योंकि यह वाला जो है ना इसको हमनों को लॉक कर देना पड़ेगा क्योंकि यह भी बढ़ता जा रहा है ना आगे अब इसको पकड़ता हूँ मैं ऐसे अब इसको मैं पकड़ के जो है खीच लूँगा फिर भी यह मजाग करने लगा जी अब मैं क्या करूँ मेरा दिवाग खराब दूँगा मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि अब मैं करूँ क्या अब आप ही लोग बता दो जी कि ऐसा क्यों कर रहा है कोई आइडिया किसी के पास इसको भी लॉग कर दूँ इसको भी लॉग कर दूँ बताओ कोई जुगार बताओ जी जुगार कोई बताएगा कोई आंसर आखिर यह क्यों कर रहा है इसको ऐसा करना नहीं चाहिए था अब देख लो ठीक है नहीं है ठीक है ठीक है ठीक है गूम कहा रहा है मैं यहां पर आता हूँ ठीक है यहां पर एक किया दो किया फिर एक किया ठीक है अब ऐसे पकड़ के मैं इसको खीचता हूँ यह आ गया ठीक है यहां पर क्या करूँगा एक करूँगा यहां पर दो करूँगा ठीक अब इसको मैं पकड़ के खीच रहा हूँ ठीक ऐसे यह आ रहा है कुछ समझ में आ रहा है आपको आ रहा है ना तो वही यहां भी है नहीं समझ में पहले मैं क्या किया था यह वाला इस वाले को जो है मैं इसको भी सेलेक्ट किया था ना दूसरा बार में इसको मैं सेलेक्ट किया खाली इसको सेलेक्ट नहीं किया ठीक है इसलिए रिपीट तो इसको भी न कर देगा तो हमको तो इसको रिपीट नहीं करना चाहिए इसको करना चाहिए राइट तो यही है बागी तो इसमें कुछ रखा नहीं है जी हो गया मैं यहाँ पे भी वही काम किया हो गई देख लो यहाँ पे है यहाँ पे है यहाँ पे D आया फिर यहाँ पे E आ गया यहाँ पे उपर देखना यहाँ पे देखो ठीक है जी आगे आप ये वाला ठीक है लेकिन यहाँ पे क्या है? सिर्फ डी है तो ये वाला थोड़ी रीपीट होगा रीपीट तो इसको करना है ना तो इसको पकड़ के खीचेंगे ठीक, क्लियर है कोई समस्या, ठीक है जी तो इस तरह का ये मजा करता रहता है पर छोड़िए मैं जन्वरी किया इसको फिर से कर देता हूँ दिसंबर ठीक है तो इस क्लियर है न आप पकड़के कि इसको खिचना है ये देख लो आ गया ये तो बहुत ना इंसाफी है जी ये भी ऐसे ही आने लगा मजा नहीं आ रहा है क्या करूँ जी ठीक ठाके आए बताओगे आप लोग डिलीट मारता हूँ मैं यहाँ पे आता हूँ ठीक है इकवल टू का साइन देता हूँ ये वाला में लेता हूँ अब करूँगा ठीक है तब ठीक हो जाएगा ठीक अब ठीक हो जाएगा ना पहले मैं किसको इसको लिया था ना तो इसलिए हो कर रहा था उपर वाले को फिर रिपीट कर रहा था ठीक है अब इसको लिया हूँ तो इसको रिपीट करेगा ठीक है इसको अब पकड़ के खीचता हूँ यह अब सही आ रहा है ठिक इसको मैं पकड़ लूँगा ऐसे अब इसको पकड़ के खीचूँगा कब तक? यह कत्तीस तारीख तर 32 तक ले जाओ गलत बता रहे हैं किया तारीख यह बता रहे हैं किया बता रहे हैं अरे हाँ यार सही बोल रहे हूँ मेरे भी दिमाग खराब हो गए है हाँ अब सही आएगा ठीक है पकड़ता हूँ इसको ठीक है अब सही आ रहा है सबसे बढ़िया है मैं इसको करूँगा ऐसे सिलेक्ट अब ऐसे सिलेक्ट करूँगा ऐसे कर दूँगा कंट्रोल प्लस आर ठीक आ गया ना फालतु है ऐसे माउस से ड्रेग और ड्रॉप करना ठीक है आप भी पकड़के खीच दिया करो यह देखोई 31 की बाद अब यहां आया तो ब्लैंक हो गया यह ठीक है तो यहां हमें फिलिंग नहीं करना है कुछ भी चीज़े यहां तक ही करना है ठीक अब मैं क्या करूंगा टेबल बना लूँगा इसको बना लेता हूँ टेबल में ठीक ऐसे अब मैं क्या करूंगा इन सब को जो है सेलेक्ट करता हूँ यहां तक ठीक है और इसको पकड़के यहां पर ऐसे करूंगा ठीक ऐसे अब यी तो छोटा हो गया इसको मर्ज कर देना पड़ेंगे ऐसे मर्ज कर दूँगा ऐसे ठीक जी तो ये वला आजाएगा ऐसे ठीक इसको मैं कर दूँगा मर्ज इसको भी मैं कर दूँगा मर्ज ठीक है इसको भी मैं कर दूँगा मर्ज ठीक, यह वाला कालम तो मैं फाल्दूए बनाया हूँ इसको और कर दूँगा इधार ठीक है, हो गया थोड़ा सा लाता हूँ, ऐसे क्योंकि मुझे थोड़ा डिजाइन में लिखना है ठीक है, इसको कर दूँगा जो है मैं उपर यह नीचे है, यह ठीक है ठीक है, अब इसको मैं पकड़ के खीच लूँगा तो ऐसे बन जाएगा नो, कहां फिल हो गया यारी कंट्रोल आर दबाऊँगा तो आटो फिल नहीं यार आटो फिल ऐसे करूँगा तो बिगड़ जाएगा कहां इसको पकड़ूँगा इसको पकड़ के खीच लूँगा मैं अईसे ही तो यह आटो फिल कर देगा फॉर्मेटिंग को जो फूरा तो उपर नीचे हो गया डिजाइन में सहीए दिखा रहा है और कुछ गड़बड तो नहीं हुआ है ठिक ऐसा बना दिया मैं हो गया ना 2021 चल रहा है 27 तारीख को देखते हैं कौन सा दिन था अहां मून डे ही है चलिए जी अब इसके बाद क्या करना है अब कुछ नहीं बस अटेंडेंस भरना शुरू कर दो ठीक है तो मैं आपसेन प्रजेंट जो लगाया हूँ इसी का उठा लो नहीं मैं इसका नहीं उठाओंगा जी तो क्या करेंगे हम इसको करेंगे पूरा सेलेक्ट ठीक है यहां तक ठीक सेलेक्ट कर लिया न मैं अब क्या करूंगा मैं यहां पर आऊंगा कंट्रोल सिफ्ट डाउन एरो ऐसे पूरा सेलेक्ट कर लूँगा मैं इसमें क्या क्या भर सकता हूं मैं प्रजेंट भर सकता हूं अपसेंट भर सकता हूं लिव भर सकता हूं राइट तो इसमें हम लगा देंगे क्या लिस्ट वैलिडेशन ठीक आएंगे यहां पर वैलिडेशन में लिस्ट वाले मैं फि देंगे P कर दो, या तो A कर दो, या तो L कर दो, ठीक, दूसरा कुछ भर नहीं सकते, आपको भरने का पर्मिसन नहीं दिया जाता, राइट, चलिए जी, अब हर जगा जो है, ड्रॉप डाउन मेनू आ गया, दूसरा कुछ यहां पर A, B, C, D नहीं लिख सकता है, ठीक है, P भर में पी लेगा, छोटा में नहीं लेगा, ठीक, यह कर दिया, अब फिर से मुझे क्या करना है, जी, कंडिशनल फॉर्मेटिंग अब लगाना चाहा रहा हूं मैं, ठीक है, इस्टाइल, कंडिशनल फॉर्मेटिंग, ठीक है, यहां पर आता हूं मैं, हाईलाइट रूल, इक्वल टू मैं, ठीक है, अगर, P हो, तो क्या हो, ठीक है, Green कर दो, जी, OK पर मैं क्लिक किया, P लिखा, Enter किया, तो आ गया न, Green, अब क्या करना है, जी, यहां पर आऊँगा, डबल क्लिक किया, पूरा भरा गया, ठीक है, इसको पकड़ के खीच लूँगा, इदर जी, सभी मैं फॉर्मेटिंग लग गया, ठीक, लग गया न, अब क्या करूँगा मैं, इनसाब को सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, यह से डिलीट बटन दबा दूँगा, ठीक, अब क्या चाहिए मेरे को, अब मैं E में, E का कंडिशनल फॉर्मेटिंग करना चाहता हूँ, कि अगर E टाइप करें, तो E में क्या लग है, ठीक है, लिख दिया मैं यहाँ पर E, E में कौन सा कलर चाहिए जी हमें, रेट कर दूँ, रेट कर देता हूँ जी, E आ गया, यहाँ पर डबल क्लिक मारूँगा मैं, पूरा रेट हो जाएगा, ऐसे पकड़ के लिखी चलूँगा इदर, E आ गया, पूरा फर्मेटिंग फिल हो गया, डिलीट बटन दबा दिया, पूरा यह गया हो गया, अब E करूँगा तो यह होगा, पी करूँगा तो ऐसा आएगा, आपने देख लिख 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 आ रहा है, अब मैं क्या करूँगा जी, L, L पे मैं कंडिशनल फॉर्मेटिंग अपलाई करूँगा, ठिक, समझ में आ रहा है या मैं बोले जा रहा हूं खली, एक या फिर से कंडिशनल फॉर्मेटिंग, यहां पे आया, इकवल टू मैं, L के लिए क्या होना चाहिए जी, अगर L है, तो क्या फॉर्मेट कर दो, एलो कर दो, ठिक, पीला कलर कर ठीक होगा, कर दिया मैं, अब डबल क् ठीक मारा, ठीक है, मैं ये, ठीक है, और इसको पूरा पकड़के जो है, फॉर्मेटिंग को खीच लूँगा, तो पूरा फॉर्मेटिंग जो है, अपलाई हो जाएगा, ठीक, हो गया अपलाई, हो गया ना फॉर्मेटिंग, चलिए जी, एक चीज और इसमें मैंने फॉर्म किया है ठीक है कैसे किया है मैंने जुरूल पर जाओगे तो सारा रूल साब देख सकते हैं यह देख लो इसमें भी मैंने वैसे ही किया है इल पर किया है ए पर किया है बतानी क्या क्या पर किया है ठीक है बहुत सारा रूल अपलाई किया है मैंने यहां ठीक है तो मैं क्या चाह उसमें जाता हूँ, मैं नया रूल बना लेता हूँ, ठीक है, यह, ठीक, यहाँ पे लिखोंगा, यह आया, ठीक है, इक्वल टू का साइन दिया, यहाँ पे लिखता हूँ, अगर संडे हो, तो क्या कर दो जी, फॉर्मेट, फिल कर दो, पूरा रेड, ठीक, ठीक है, इसको जो है, मैं लॉक नहीं कर दा, क्लिक किया, यह, देख ली जी, कहां मैं, ओ नॉ, मैंने दूसरे वाले डेटा में अप्लाई कर दिया, क्या, क्या मजाक है, मेरे दिमाग खराब सच में हो गया है, यहाँ पर मैं आया, ठीक है, कंडिशनल फॉर्मेटिंग,DIO, ठीक है, एकवल नहीं चाहिए, यह, मेरे को तो नया फ्रमूला बनाना है, ठीक है, नीव रूल, इस पे आया, ठीक है, यहाँ पे आओंगा, ठीक है, अगर इसमें equal to है क्या yes you and Sunday है तो क्या कर दो जी red color का कर दो पूरा ठीक कर दिया red कर दिया okay ठीक कर दिया मैंने ऐसा सच में काम करेगा मेरे को तो पता नहीं करेगा कि नहीं तो कर ये नहीं रहा है जी बड़ा मजाख है नहीं कर रहा है न ये तो बहुत ना इंसाफी है अब मैं क्या कर मुझी बहुत मैंने फ़र्मूला में कुछ गलती किया रहा होगा conditional formatting manage rules if sunday apply edit करता हूँ मैं ठीक है आगे है यहाँ पर equal to अगर sunday हो तो ये कर दो पूरा मैं select करता हूँ ये फ़र्मूला को मैं कर देता हूँ delete ठीक है okay दी ऐसे कर लूँगा ठीक है condition new rules दी नया rule बना लेते हैं यह पर आता हूँ इस पर मैं click कर लूँगा यहाँ पर आ जाओंगा ठीक है इसको मैं unlock कर दूँगा equal to assign दे दूँगा जी ठीक है यहाँ पर double coat होगा नहीं होगा मुझे मालूम नहीं होगा कि नहीं होगा मैं पहले जो बनाया हूँ देखता हूँ उसमें है या नहीं है क्योंकि भूल गया मैं नहीं डबल कोट होगा बगेर डबल कोट के गुजारा नहीं है ठीक है इस ट्रिंग में होता ही है ठीक है तो आ गया यहाँ पर जी ठीक है कंडिशनल फर्मेटिंग निव रूल्स और बना दूंगा यहाँ पर मैं नया नियम करें ठीक है क्लिक क्यों नहीं हो रहे हो जी तूं यह भी लगता है नाराज हो गया इक्वल टू का साइन देता हूं इसको मैं कर देता हूं जी गायब फिर यहाँ पर आता हूं इक्वल टू एस यू एन शंडे ठीक है तो क्या कर दो जी रेड कर दो ठीक आयसा कर दो कर देते हैं जी ओके ठीक है और क्या करेंगे जी पकड़के खीच लेंगे फिर भी नहीं हुआ जी च्या मजाग कर रहा है मैंने जरूर मैं कुछ फार्मूला में गड़बर कर रहा हूं यह फिर से क्यों ऐसा हो गया है रुकिये मैं कुछ आइडिया सोचता हूँ अब रिज्यूम कर लेता हूँ यहाँ पे आते हैं जी ठीक है इप आता हूँ मैं यहाँ पे ठीक है इक्वल टू सुन डे ठीक कर दो जी ट्रू अन्यथा कर दो फाल्स ठीक अब यह फाल्स हो गया अब मुझे पता चल गया कि यह सच में संडे तो नहीं है तो इसके लिए क्या करना चाहिए जी सब को डिलीट कर देना चाहिए ऐससे ठीक है इक्वल टू का साइन दोंगा टेक्ट फंक्शन लगा दे दोंगा मैं इसमें और आऊंगा यहां पे कॉमा दोंगा डी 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 एंटर कर दोंगा ऐसे अब जो है यह प्रॉपर वर्क करेगा ठीक है मैं कहा क्लिक कर रहा हूँ चा मजाग है अब यहां तक ही चलूँगा ऐसे ठीक है अब देख लो यहां पे जो लगाया था ना मैं फर्मेटिंग वगर वो सब काम अप करेगा ठीक है तो इसका कारण यह किया था मैं इसो करता हूँ डिलेट ठीक है डिलेट करना चीए तो मैं एडिट करना हूँ ब्रेन डैमेज हो गया है इस पे मैं आ जाओंगा ठीक है यहां पे आओंगा ठीक है यहां पे आओंगा कंडिशनल फर्मेटिंग पे क्लिक करूँगा हाँ अगर बराबर हो किसके संडे के ठीक है ये वाला इसको मैं लॉक नहीं करूंगा ठीक अगर ये बराबर हो सुन दे के तो क्या हो जाए जी रीड हो जाए तो यहाँ पर मैं आऊंगा और इसको कर दूंगा मैं ऐसे क्लिक इसको पकड़ के खीचलूंगा मैं ऐसे और इसको पकड़ के खीचलूंगा मैं नीचे ठीक अब एकसल को समझ में आ गया जी ठीक है अब ये बन गया संडे जी ठीक है अब क्या करना चाहिए? पहले क्या कर रहा था, जो मैंने पहले लिखा था, वो ये टेक्स्ट के रूप में नहीं treat कर रहा था, जब text के रूप में treat नहीं कर रहा था, तो मेरा condition true नहीं हो रहा था, और मेरा ये जो है, pulse आ रहा था और ये formatting कर नहीं रहा था तो मैंने आपके सामने इप का condition लगाया और debug कर लिया, ठीक मुझे बहुत खुशी हो रहा है ये जान करके कि मैं गलती किया था, ठीक क्यूंकि गलती होता नहीं तो गलती सही कैसे करना है ये बात आपको भी नहीं समझ में आता ठीक है, मैंने condition लगाके जैसे चेक किया, आप भी वैसे ही condition लगाके, चेक कर लिया करना जी, ठीक है चलिए, इतना तो काम हो गया अब क्या करें ये जितने बच्चे हो, सारे के सारी इमांदार बच्चे हैं, ठीक है तो मैं क्या करूंगा, यहां पे आउंगा डबल क्लिक कर दूंगा, नीचे फिल हो जाएगा, ठीक है और यहां पे आउंगा पगड के खीच लूंगा, यहां तक साब बई प्रेजेंट हैं, डेली आते हैं ठीक नो, एक क्या हो गया सब कुकर दिया मैं, प्रेजेंट ठीक है, दो-चार्टों इधर अपसेंट रहने देता हूं, कुछ लोगों को कुछ ऐसे भी तो होना चाहिए, जो कब्बे नहीं आते ठीक तो कुछ लोग है, जो कब्बे नहीं आते जी, कुछ लोग है, जो कि आते जाते हैं ठीक है चलिए जी अब यह अटेंडेंस सीट हमारा बनके रेडी हो गया है ठीक है यहाँ पर दिसंबर के दुगर पर दूसरा अगर कोई महीना आता है ठीक है तो उसके अकॉर्डिंग बदल जाएगा मैं रिनेम करके जन्वरी कर दे रहा हूं ठीक जन्वरी किया, यह आ गया ठीक है अब जन्वरी किया अकॉर्डिंग सब कुछ है पर्फेक्ट काम करेगा ठीक है राइट चलिए दिए संडे में प्रेजन्ट होगा अच्छा प्रेजन्ट है तो बदल दिया ना मैं इसलिए ओ प्रेजन्ट हो गया डिलीट मार देता हूँ ना क्या दिक्कत है ठीक है इमांदार लोग है भाई संडे को भी आते है ठीक है अंग्रेज आये थे संडे आ गया अंग्रेज चले गया संडे भी चला गया बच्चे आ रहे हैं अब क्यों बच्चों को तो salary दिया नहीं जाता ठीक है लेकिन मान लीजिए आप थोड़े देर के लिए कि ये सारे कोई काम करने वाले employee है ठीक है तो काम करने वाले employee को तो salary दिया जाता है ठीक है मुझे salary वगर भी calculate करने का थोड़ा सा समझना है या फिर बताना है तो इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ कि salary को भी calculate करना चाह रहा हूँ इदर ठीक कैसे calculate करूँगा बड़ा आसान काम यहां से start करते हैं P से present कितना दिन रहा A से absent कितना दिन रहा L से छुटी कितना दिन लिया ठीक है छुटी कितना दिन लिया ठीक है जो की payment करने योग यह है ठीक है Payable date क्या लिखते है उसको Pay date ठीक यहां पर हम लिखेंगे कि कितना दिन रहा है जिस दिन हमको सिर्फ Pay करना है उसको पईसे ठीक यहां पर लिखेंगे per day वो कितना लेता है ठीक है Pay Per date Per day लिख देता हूँ मैं ठीक है D-A-Y ठीक कि एक दिन का उसका कितना salary है Total कितना दिन का salary उसको Pay करना है यह present absent की आधार पे निकाल लेंगे हम ठीक है हो जाएगा और इधर पकड़के खिच लेंगे इतना और यहां पर आ जाएगा total total salary उसका कितना हुआ जो देदो उसको ठीक मैं इतना काम कर लेता हूँ जी ठीक है जलिए जी फर्मूला लगाना शुरू कर देते हैं हम लोग ठीक यहां पर मैं आ जाओंगा ठीक है क्या लगाँ फर्मूला जी बताईए आप लोग बताईए मुझे कि इधर जीतना present लिखा है कितना जगा पर present है वो सब को यहां पर गिंती करके लाना है present में कैसे करूँ बताईए मुझे क्या फर्मूला लगाँ आप लोगों मैं बताया था फर्मूला लगाना तो बताईए कि क्या फर्मूला लगाँ बताओ थोड़ा तेज बोलो मुझे भी समझ में आए या आप लोग भी सोच रहे हो टाइम चाहिए थोड़ा और बताओ बताओगे भई नहीं बताओगे नहीं बताओगे तो मत बताओ नाराज होगे हो सायद हम ही लिख लेते हैं काउंट कर लूँगा काउंट टीप ठीक है यह बोल रहाए जी रेंज बता दो मैं यहां से सेलेक्ट गिया कंट्रोल सिफ्ट लेफ्ट एरो दबाया और पूरा काउंट कर लिया यहां पे प्रेजन्ट में काउंट कर रहा हूं तो यहां से प्रेजन्ट ले लो या फिर आप यहां पे हाड गोड कर दो ठीक है ठीक है तो यह टोटल प्रेजन्ट हो गया ठीक है, इसको मैं टॉप में ले जाता हूँ, सेंटर में ले आता हूँ ठीक है, तेज दिन, अब सेंट कितने दिन है, फिर से यहाँ पे वही वाला फंक्सन में लगाऊंगा इसी को कॉपी पेस्ट मार देता हूँ, यह फंक्सन तो बड़ा असान है, आप लोग जानते हो यह फंक्सन ठीक है, यहाँ पे आऊँगा, पेस्ट करूँगा और यह कर दूँगा, एंटर, यहाँ पे भी आऊँगा, यह करूँगा, सीधा, अब मैं लेफ्टेरो दबाऊँगा, तो मैं अपसेंट वाले सेल पे चला जाऊँगा, इसलिए टू दबाके मैं लेफ्टेरो दबाऊँगा, तो इधर आ जाऊँगा, यहाँ पे कर दूँगा इल रहा है यहां पर एक कर देखूं कि अ कब बढ़ गया और यहां पे लिकरों नहीं सुप अ अरहा है ठिक गिन रहा है घिल लूआ ठिक था और अब एक क्या बोल रहा है subscribe पेडेट ठीक है मतलब किस-kis दिन को इसका पेदेट मिलना जाहिए जी तो मुझे ऐसा लगता है न कि जितना दिन तक ये आया है ठीक है वो टोटल दिन इसको सेलरी देना चाहिए ठीक है देना चाहिए न और कितна- küçükना दिन देना चाहिए नहीं देना चाहिए जितना दिन संडे पड़ा है ठीक है उसका सेलरी दे देते हैं जितना दिन प्रजेंट है उसका सेलरी दे देते हैं जितना दिन छुट्टी का आवेदन दिया है उतना दिन का भी सेलरी दे देते हैं अपसेंट वाला नहीं देंगे ठेक, बढ़िया है फर्मूला चलिए जी, इक वर्टू का साइन दोंगा ठीक है काउंट इप करूंगा मैं C O U N T काउंट इप काउंट को संडे को काउंट कर ये जरा फ्राइडे तक सेलेक्ट किया इसमें गिनो जरा कि संडे कितना है तो यहाँ पर लिख दिया S UN SUNDAY हेलो जी क्या मैं गलत लिख दिया, क्या पाँच थो संडे है ये बोल रहा है सच में पाँचेटो संडे है बोल रहा है तो माल लेता है ठिक पाँच थो संडे का संडे का शेलरी दे तो 23 दिन आया है उसका दे दो छुट्टी पर अगर है तो उसका भी देए तो बता के भाई मांदारी के साथ गया है अपसेंट का तो नहीं देंगे जी हम चलिए यह क्या मजाक है यह तो बड़ा बेकार मजाक कर लिया यहाँ पे कस्टम फॉर्मेट यह क्यों ले लिया है जन्रल फॉर्मेट किया तो अब आगया ज़िए टीश दिन में चार दिन संडे था ना पांच दिन संडे था सच में मेरे कोई यकिन नहीं हो रहा है अचब पांचे दिन था मेरा ही यह याद दस कमजोर है बांच दिन संडे हो गया अब फिर से custom ले लिया, मेरे को general करना पड़ेगा, ठीक है तो 5 और 3, 8 और 20, 28 हो गया इसको मैं क्या करूँ, पकड़के खीच लूँ इन साब को मैं पकड़के खीच लेता हूँ ठीक एरर मैं चाह रहा था कि आ जाता तो बड़ा अच्छा था लेकिन आया नहीं रहा हूँ, उगलतियां क्या है, आप देखिए इसका 22 के 22 ही क्यों आया है यहाँ पे Saturday फिर से आ गया, general format 28 यहाँ पे 23 का 23 ही आया है, यहाँ पे 22 का 22 ही आया है, क्यों? यह तो गरवर बात है न, वो इसलिए आया है कि देखिए से लेडरेस यहाँ पे तो सही है, उपर वाले इसका है, लेकिन नीचे का जो से लेडरेस है, वो गड़बड हो गया ठीक, यह count if 0 दे दिया, तो इसको हमें क्या करना चाहिए जी? लॉक कर देना चाहिए ठीक है, कैसे लॉक करेंगे? यहाँ पे दबा दूँगा, मैं एफ़ोर, यहाँ पे भी आऊंगा, दबा दूँगा, एफ़ोर एंटर कर दिया जी यह बार बार क्यों custom format ले रहा है? इसको समझ में नहीं आता, कि मैं क्या बोल रहा हूँ इसको? इसको मैं डबल क्लिक यहाँ से करके मारा, अब फिल हो गया अचा पांश्ट हो जो मैं संडे को दे रहा था ना सेलरी यह बंदे कब भी आते नहीं है, इन लोग का संडे का पैसा चाहिए नहीं दे सकता, बहुत ना इंसा भी है यह तो है ना? तो ऐसा कुछ करे हम लोग कि संडे का तो पैसा ना देना पड़े भई, कम्पनी को घाटा हो जाएगा ठीक? हो जाएगा ना? यह देख लिए तो यहाँ पे आता हूँ मैं क्या फर्मूला लगाऊं जी? फर्मूला मैं यह लगा लेता हूँ कि अगर यह आदमी अगर एक दिन भी नहीं आया है ठीक है? अगर एक दिन भी नहीं आया है तो संडे का भी पैसा, छुटी का भी पैसा, किसी चीज का पैसा मत दो ठीक? तो क्या कर दो? फर्मूला बदल दो ठीक, यहाँ पे लगाओ if अगर अगर यह जो present है वो किसके बराबर है zero के बराबर है, मतलब यह zero दिन आया है ठीक है, तो क्या करो तो इसको salary देदो zero रुपए अन्यथा क्या करो, कौमा देदो और देदो सारा salary enter मारा मैं बोल रहा है कि formula गलती लिख रहे हो सच में गलती यह लिख रहा हूंगा लेकिन सुधार लिया साथ ठीक है if का bracket यहाँ शुरू हुआ एक यहाँ शुरू हुआ, एक यहाँ क्लोज हुआ यह वाला if का bracket क्लोज कर लिया है ठीक है, अब इसको मैं करूंगा पकड़ के खीच लूंगा नीचे तो ये देखिए अब सही आ गया ठीक है तो हो गया इसका मतलब आपको समझ में आ गया कि अगर इसका present दिन जीरो के अगर बराबर है तब क्या कर दो जी? जीरो कर दो सारा salary और present अगर जीरो के बराबर नहीं है तो भी Sunday को देदो छुट्टी देदो present का दो दे नहीं है ठीक? तो clear आप लोगो इतना? clear न? आगे चले इसका एक दिन का salary कितना होगा? दे दो 500 रुपे दे दो 200 बहुत कम हो जाएगा नाराज हो जाएगा ठीक है क्या कह रहा हूँ? 2000 दे दे नहीं 500 में फुस हो जाएगा ठीक है तो 500 रुपे इसका एक दिन का दे दूँगा ठीक है अब इसको पकड़ के खीच ले रहा हूँ ऐसे ठीक? अब जब यहाँ पर आये नहीं है तो इनको क्यों चाहिए अब मल्टिप्लाई कर देंगे हम ठीक है तो हाँ वो सही कह रहे हो भई कि जिर्वे हो जाया क्यों ठीक है तो अब यहाँ पर आऊँगा क्या मैं फर्मूला लगाँगा इपल टू का साइन दे दूँगा इसको मल्टिप्लाई कर दो एक रेसे ठीक? इसको मल्टिप्लाई क इस से, enter दबा दिया, यहां पे आया, ऐसे कर दिया, ठीक है, तो 0 से multiply होगा, तो 0 हो जाएगा, आपने बोला था, मैंने भी बोल दिया, ठीक है, हम सब ने कह दिया, तो यह माल लिया, इसको मैं delete कर देता हूँ, ठीक है, delete नहीं करूँगा रहने दो, ठीक, यह salary मिल गया, ठीक है, आप कुछ बचा है क्या, मेरे को तो लग नहीं रहा है कि आप कुछ बचा होगा, ठीक है, तो इसी तरह से आप निकाल लिया करना जी, ठीक है, यह present absent मैंने बहुत बेकार तरीके से लिखा है, आप लोग अपने according सही कर लेना जी, ठीक है, यह हो गया ना अब, चलिए जी, हो गया, अब हम क्या करेंगे, इसको मैं यहाँ पे click करूँगा, फिर यहाँ पे click करूँगा, shift के साथ 11 दबालूँगा, और I save कर लूँगा, ठीक, यह जन्वरी है, यहाँ पे मैं आता हूँ, rename करता हूँ और कर देत ठीक है, फर्वरी के बाद क्या होता है, March, एक क्या होता है, April, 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 मैं रोक लेता हूँ इसको और फिर